नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका कक्षा दसवीं के तीसरे अध्याय लोकतंत्र और विविधता के दूसरे सत्र में। हमने पिछले सत्र में मेक्सिको ओलंपिक की कहानी के साथ साथ सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति और कुछ एक्टिविटीज़ भी की थी। आशा करती हूँ कि आपने उनमें से कोई एक एक्टिविटी ज़रूर की होगी। प्यारे बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे कि लोकतंत्र किस प्रकार सामाजिक विभिन्नताओं, अंतरों और असमानताओं के बीच सामंजस्य बिठाकर उनका सर्वमान्य समाधान देने की कोशिश करता है। बच्चों, सामाजिक विभाजन तब होता है जब कुछ सामाजिक अंतर दूसरी अनेक विभिन्नताओं से ऊपर और बड़े हो जाते हैं, जिसे हम ओवरलैपिंग बोलते हैं, ओवरलैपिंग डिफरेंसेस कहते हैं। चलिए आपको एक उदाहरण के माध्यम से समझाती हूँ। अमेरिका में श्वेत और अश्वेत का अंतर एक सामाजिक विभाजन का कारण भी बना, क्योंकि अश्वेत लोग आमतौर पर गरीब, बेघर और भेदभाव का शिकार होते थे। इस तरह बच्चों, वह अंतर जो रंग के आधार पर था, वह गरीबी और भेदभाव के साथ मिलकर अन्य अंतरों से ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है और इससे सामाजिक विभाजन की स्थिति पैदा हो जाती है। कई बार ऐसा भी होता है कि किसी एक मुद्दे पर कई समूहों के हित एक जैसे हो जाते हैं, जबकि किसी दूसरे मुद्दे पर उनके नजरिए में अंतर या भेदभाव हो जाता है। इसको भी एक उदाहरण के माध्यम से समझाने की कोशिश करती हूँ। उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड दोनों ही ईसाई देश हैं, लेकिन यहाँ के लोग प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक खेमे में बंटे हैं। उत्तरी आयरलैंड में वर्ग और धर्म के बीच गहरी समानता है। वहाँ का कैथोलिक समाज गरीब है, बहुत समय से उनके साथ भेदभाव होता ही चला आ रहा है। बात करते हैं नीदरलैंड की। नीदरलैंड में वर्ग और धर्म के बीच ऐसा मेल नहीं है। वहाँ पर दोनों में अमीर और गरीब हैं। क्या आपको मालूम है बच्चों, इसी भिन्नता के कारण उत्तरी आयरलैंड में कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच आपस में भेदभाव हो गया और इसके साथ-साथ मारकाट भी हो गई। और आप जानते हैं, सामाजिक विभिन्नताएँ जब गहरा रूप ले लेती हैं तो विभाजन की एक अलग जमीन तैयार हो जाती है। और जहाँ यह विभिन्नताएँ, मतलब जिसको हम क्रॉस कटिंग बोलते हैं, एक साथ कई समूहों में विद्यमान रहती हैं तो उन्हें संभालना आसान हो जाता है।
आज बहुत सारे समाजों में कई किस्म के विभाजन हमें देखने को मिलते हैं। देश चाहे छोटा हो या बड़ा, इससे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता। चलिए इसे भी एक उदाहरण के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। भारत, जहाँ पर हम सब रहते हैं, यह एक बहुत विशाल देश है। विभिन्न समुदायों का देश है, जबकि बेल्जियम एक छोटा देश है और वहाँ भी अनेक समुदायों के लोग रहते हैं। जर्मनी और स्वीडन एक ऐसे समाज हैं जहाँ एक ही नस्ल और संस्कृति के लोग रहते हैं। चलिए बच्चों, अब देखते हैं कि सामाजिक विभाजन राजनीति को किस प्रकार प्रभावित करते हैं। राजनीति का सामाजिक विभाजन से क्या लेना देना है? अगर राजनीतिक दल विभाजनों के हिसाब से देखें तो वह होड़ करने में लगे हैं, तो सामाजिक विभाजन राजनीतिक विभाजन में कई बार बदल जाता है। इसको समझने के लिए फिर एक बार आपको उत्तरी आयरलैंड का उदाहरण देती हूँ। यह ग्रेट ब्रिटेन का हिस्सा है, जहाँ काफ़ी लंबे समय से हिंसा और राजनीतिक टकराव चल रही है, जो कि प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक के प्रतिनिधित्व की मांग पर आधारित है। उत्तरी आयरलैंड को आयरलैंड गणराज्य के साथ में लाया जाए, क्योंकि वहाँ पर कैथोलिक बहुत हैं, जबकि प्रोटेस्टेंट ग्रेट ब्रिटेन के साथ ही रहना चाहते हैं। उन्नीस सौ अट्ठानवे में ब्रिटेन की सरकार और नेशनलिस्ट के बीच समझौता हुआ। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें युगोस्लाविया की, तो युगोस्लाविया में धार्मिक और जातीय विभाजन के आधार पर राजनीतिक बदलाव और उसके बाद युगोस्लाविया टुकड़ों में विभाजित हो गया। पर बच्चों, एक बात बताओ कि क्या हर बार सामाजिक विभिन्नता राजनीति में मतभेद पैदा करती है? आपने देखा होगा कि लोकतंत्र देशों में राजनीतिक दलों के लिए ऐसे वायदे करना बड़ी आम बात है। विभिन्न समुदायों की उचित मांगों और जरूरतों को पूरा करने वाली नीतियाँ बनाना भी इसी का ही हिस्सा है और आमतौर पर उनको वोट भी इसी बात पर मिल जाते हैं। चलिए बच्चों, हम समझें कि सामाजिक विभाजन की राजनीति पर परिणाम किन बातों पर निर्भर करता है और अगर हम उन्हें मोटे तौर पर देखें तो हमें पता चलता है कि वह केवल तीन बातें हैं। पहली बात, लोगों में अपनी पहचान के प्रति आग्रह की भावना। दूसरा, किसी समुदाय की मांग को राजनीतिक दल कैसे उठा रहे हैं। और तीसरा, कि सरकार का उस मांग के प्रति क्या रुख है। चलिए अब इसको विस्तृत रूप से समझने की कोशिश करते हैं।
पहली चीज है अपनी पहचान के प्रति आग्रह की भावना। मतलब अगर लोग खुद को दूसरों से विशिष्ट और अलग मानने लगेंगे तो उनके लिए दूसरों के साथ तालमेल बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। उन्हें अपनी पहचान से ज़्यादा देश की पहचान को महत्व देना चाहिए। अगर भारत में रहने वाले लोग खुद को पहले भारतीय मानने लगे, फिर किसी प्रदेश, क्षेत्र, भाषा, समूह या धार्मिक या सामाजिक समूह का हिस्सा बाद में और सामाजिक विभाजन में राजनीति का परिणाम बिल्कुल ही उसके कारण बदल जाएगा। आपको इसी बात पर एक छोटा सा उदाहरण और देना चाहती हूँ कि जब भी हमसे हमारी पहचान पूछी जाती है तो आमतौर पर हम अपनी जातिव्रत पहचान, धार्मिक पहचान की बात करते हैं, बल्कि हमें चाहिए कि हम अपनी राष्ट्रीय पहचान की बात जो है उसको सर्वोपरि रखें। चलिए अब इसी के साथ दूसरी बात भी लिए लेते हैं। दूसरी बात है कि किसी समुदाय की मांगों को राजनीतिक दल कैसे उठाते हैं। संविधान के दायरे में आने वाली और दूसरे समुदाय को नुकसान पहुंचाने वाली मांगों को मान लेना आसान है, पर यह राष्ट्रीय हित को देखकर ही करनी चाहिए। मैं फिर से इस बात को दोहरा रही हूं कि वह राष्ट्रीय हित को देखकर ही करनी चाहिए। उदाहरण के तौर पर युगोस्लाविया में अपनी जातीय मांगों को महत्व देने के कारण युगोस्लाविया मुश्किल में पड़ गया। तीसरी बात है, सरकार इन मांगों पर क्या प्रतिक्रिया व्यक्त करती है। मैं दोहराती हूं, सरकार इन मांगों पर क्या प्रतिक्रिया व्यक्त करती है, यह बहुत महत्वपूर्ण है। अगर सरकार साझेदारी करने को तैयार हो जाए और अल्पसंख्यक समूह की उचित मांगों को मान ले तो कभी भी खतरा नहीं बन सकता। विविधताओं को कमजोरी नहीं, ताकत बनाना चाहिए। विभिन्नताओं के प्रति सकारात्मक नजरिया रखना चाहिए और सभी चीजों को समाहित करने की इच्छा रखना आसान नहीं है, पर उसका शांतिपूर्ण और संवैधानिक तरीके से रास्ता निकालना भी लोकतंत्र का ही काम है। और बच्चों, हम लोकतंत्र में रहते हैं और इसी के लिए हम अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझते हैं। चलिए बच्चों, देखें कि आज हमने इस सत्र में क्या-क्या पढ़ा और क्या-क्या समझा। हमने सामाजिक विभिन्नताओं में सामंजस्य बनाने की बात कही। उसके बाद हमने सामाजिक विभाजन राजनीति को किस प्रकार प्रभावित करते हैं, जो कि ग्रेट ब्रिटेन और युगोस्लाविया के उदाहरणों से समझा। उसके बाद हमने सामाजिक विभाजन की राजनीति का परिणाम किन तीन चीजों पर निर्भर करता है वह समझने की कोशिश की, जो कि है अपनी पहचान के प्रति आग्रह की भावना, दूसरा, किसी समुदाय की मांगों को राजनीतिक दल कैसे उठा रहे हैं? और तीसरा, सरकार का उन मांगों के प्रति क्या रुख है? और इन सब का उत्तर है लोकतंत्र व्यवस्था, जो सब में सामंजस्य बनाकर और सबको एक साथ लेकर आगे चलती है। चलिए, अब है प्रश्न उत्तर का समय। अब कुछ प्रश्न उत्तर करते हैं। पहला प्रश्न, सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजनों का रूप ले लेते हैं? दूसरा प्रश्न, सामाजिक विभाजन किस तरह से राजनीति को प्रभावित करते हैं? यह उत्तर आपने युगोस्लाविया और ग्रेट ब्रिटेन के उदाहरणों सहित समझाना है। अगला प्रश्न, सामाजिक विभाजन की राजनीति का परिणाम किन किन चीजों पर निर्भर करता है? चौथा प्रश्न, लोकतंत्र में विभिन्न समुदायों के लिए शांतिपूर्ण ढंग से अपनी शिकायतें जाहिर करना क्या संभव है? इस कथन पर अपने विचार प्रकट कीजिए। चलिए बच्चों, अब है एक्टिविटी टाइम। तैयार हैं आप लोग? बच्चों, याद रखिएगा, जब भी आप किसी अध्याय के साथ कोई एक्टिविटी करते हैं तो आपको वह विषय बहुत ही रुचिकर लगने लगता है और आपका इस विषय को समझना बहुत आसान हो जाता है। चलिए करते हैं एक्टिविटी। एक्टिविटी नंबर वन, अनेकता में एकता के ऊपर कोई रचनात्मक परिरूप लिखिए या बनाइए। आप अपने भावों को कविता के माध्यम से, चित्र के माध्यम से, कार्टून के माध्यम से, स्लोगन के माध्यम से या किसी गीत के माध्यम से भी स्पष्ट कर सकते हैं। एक्टिविटी नंबर दो, सोचिए कि अगर देश के विभिन्न प्रांत के लोगों को देश की एकता के लिए कोई एक बात कहनी हो तो वह बात क्या होगी? एक्टिविटी नंबर तीन, क्या यह संभव है कि एक व्यक्ति की कई पहचान हो? अपने विचारों को रचनात्मक तरीके से व्यक्त करने की कोशिश कीजिए। एक्टिविटी नंबर चार, अगर भारत को और भी सुदृढ़ बनाना है, राष्ट्र निर्माण, भाईचारे की भावना को और भी मजबूत बनाना है, तो कौन सा एक गाना आप देश को समर्पित करेंगे? सोचिएगा और इनमें से एक एक्टिविटी जरूर कीजिएगा। इसी के साथ बच्चों, यह अध्याय खत्म हुआ। आशा करती हूँ कि आपको यह समझ में आया होगा। आप अपने देश के लिए, अपने लोकतंत्र व्यवस्था के लिए एकजुट होकर देश की निर्माण में भागीदार बनेंगे और देश को विश्वगुरु बनाने में अपना योगदान देंगे। इसी के साथ जाते-जाते कविता की दो लाइनें।
भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे प्यारा गुलिस्तां हमारा है। हिंदुस्तानी नाम हमारा है, सबसे प्यारा देश हमारा है। आसाम से गुजरात तक, बंगाल से महाराष्ट्र तक, जाति कई धुन एक है, भाषा कई सुर एक है। कश्मीर से मद्रास तक, कह दो सभी हम एक हैं, हम एक हैं, हम एक हैं। राष्ट्रीय एकताओं को एक सुर में पिरोना है और एकता, अखंडता की बात करनी है। इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद और नमस्कार।